नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। मुंगेर से सांसद और जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कई सवाल पूछे हैं और उन्होंने बताया है कि bihar में कितनों लोगों को जो है वो नौकरी मिल रही है और रोजगार भी मुहैया कराया जा रहा है, लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने जो वादा किया था उस वादे का क्या हुआ। राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अपने ट्वीट के माध्यम से लिखा है, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रतिवर्ष 2 करोड़ रोजगार देने का वादा 2014 में किया था, लेकिन दिया जीरो। बेरोजगारी आज देश में बहुत बड़ी समस्या है। देश का युवा वर्ग नौकरी के लिए तलाश में भटक रहा है। इन्हीं स्थितियों में महागठबंधन सरकार bihar लोक सेवा आयोग के माध्यम से 2 लाख शिक्षकों से अधिक नियुक्ति करवा रही है। इसके अलावा प्रतिवर्ष इसी तरीके से नियुक्तियां की जाएगी। पूरे प्रदेश सहित हमारे संसदीय क्षेत्र मुंगेर के अनेक यु-, युवकों और युवतियों ने शिक्षक नियुक्ति की परीक्षा उत्तीर्ण की है। सभी सफल अभ्यर्थियों को बधाई और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। बता दें आपको कि जिस तरीके से बीपीएससी, अ, के द्वारा परीक्षा ली गई है और उसी के माध्यम से शिक्षकों की bihar में बहाली हो रही है, तो Lalan Singh ने अपने ट्वीट के माध्यम से उन लोगों को बधाई भी दी है जो जिन लोगों ने परीक्षा में जो है वो उत्तीर्ण किए हैं, और उनको बधाई देते हुए उन्होंने एक तरीके से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर जो है वो जोरदार हमला किया है और यह सवाल पूछा है कि आपने 2014 में जो वादा किया था कि 2 करोड़ रोजगार देने का जो वादा था, आखिरकार उसका क्या हुआ। और आज की बात की जाए तो बेरोजगारी इस तरीके से हावी है कि जो युवा है वो नौकरी की तलाश में इधर उधर भटक रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से bihar में जो सरकारी नौकरी मिली है उसको लेकर भी उन्होंने लिखा है कि इन्हीं स्थितियों में महागठबंधन सरकार bihar लोक सेवा आयोग के माध्यम से 2 लाख शिक्षकों से अधिक की नियुक्ति करवा रही है। इसके अलावा प्रतिवर्ष इसी तरीके से नियुक्तियां की जाएंगी। पूरे प्रदेश सहित हमारे संसदीय क्षेत्र, यानी कि मुंगेर से वो सांसद हैं और उनके संसदीय क्षेत्र में भी जो युवक और युवतियों ने परीक्षा दी है, परीक्षा देकर जो उत्तीर्ण हुए हैं उनको भी उन्होंने बधाई दी है। और साथ ही साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से ये सवाल पूछा है उन्होंने कि आखिरकार जो आपने वादा किया था उस वादे का क्या हुआ है। News4Nation के साथ नमस्कार।